Hello friend, study Adda के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज जो है हम POLITY के कुछ क्वेश्चन देखेंगे जो SSC MTS, SSC cgl या किसी भी SSC के एग्जाम में इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए तो पहले तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद प्लेलिस्ट जरूर चेक कीजिए। अगर आप बैंकिंग की तैयारी करते हैं तो आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि बैंकिंग के लिए हम 5 से 6 मई के बाद जो बहुत अच्छे अच्छे वीडियो ला रहे हैं, बहुत अच्छे टीचर हैं, बहुत अच्छी टीम है हमारी, तो आप जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको वीडियो मिलना शुरू हो जाएंगे। अगर आप SSC की तैयारी करते हैं तो आप हमारा प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं, उसमें बहुत सारी ऐसी वीडियो हैं जो आपके काम की हो सकती है। देखिए, कुछ वीडियो मैंने जैसे SSC MTS mock बनाया है तो वो SSC cgl में भी आ सकता है, ऐसा नहीं हो सकता कि वो SSC cgl में नहीं आए, क्योंकि जीएस का क्वेश्चन तो कहीं से आ सकता है। इसी तरह जो मैथ का क्वेश्चन है वो एक लेवल का क्वेश्चन है, वो SSC cgl के प्री में भी आ सकता है। तो जितने भी SSC MTS के मॉक टेस्ट हैं या SSC chsl का एग्जाम रिव्यू जो मैंने किया वो भी SSC MTS और SSC cgl में आ सकता है। तो सब आप वीडियो आराम से देख सकते हैं। आप नाम पे मत जाइएगा कि केवल SSC MTS के लिए है, नहीं, वो CGL के लिए भी है, CHSL के लिए भी है, और कभी-कभी UPSI SI जो एग्जाम होते हैं उसमें भी जीएस पूछ देता है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया दोस्तों तो लाइक, कमेंट और शेयर करना मत भूलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, पहला क्वेश्चन है हमारा, मौलिक अधिकारों पर यथोचित प्रतिबंध कौन लगा सकता है? Who can impose reasonable restriction over fundamental right. तो देखिए, कुछ ऐसे फंडामेंटल राइट हैं एक दो को छुड़ाकर जिसपे प्रतिबंध लगाया जा सकता है। तो हम ये कह सकते हैं कि मौलिक अधिकार जो है हमारे संपूर्ण नहीं होते हैं तथा वो सार्वजनिक हितों के रक्षा के लिए आवश्यक उचित प्रतिबंध के अधीन होते हैं। मतलब जो आपको मौलिक अधिकार दिए गए हैं वो सार्वजनिक हितों की रक्षा के लिए दिया गया है। एक बार क्या हुआ था, 1973 की बात है, 1973 में केशवानंदा भारती बनाम केरल सरकार, केशवानंदा भारती और केरल सरकार के बीच एक, मतलब केशवानंदा भारती ने एक पीआईएल दाखिल किया था जिसमें केशवानंदा भारती और केरल सरकार के बीच कोर्ट में मामला गया था। तो वहां से सर्वोच्च न्यायालय ने 1967 के पूर्ण निर्णय को रद्द कर दिया। 1967 में जो भी निर्णय दिया था उसको रद्द करते हुए कहा है कि मौलिक अधिकार में संशोधन किया जा सकता है और मौलिक अधिकारों को संसद के प्रत्येक सदन में 2/3 बहुमत से पारित भी किया जा सकता है। मतलब कि अगर मौलिक अधिकार में संशोधन करना है तो आपको संसद के अंदर 2/3 बहुमत से उस संवैधानिक संशोधन को पारित करना होगा और तभी वो हटाया जा सकता है। तो मौलिक अधिकारों में कौन चेंज कर सकता है? आपका पार्लियामेंट। तो इसका आंसर क्या होगा? पार्लियामेंट, संसद। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए, नाइनटीन, अ, 1967 का जो मामला वो ज्यादा क्वेश्चन में नहीं आता है तो उस पर ध्यान मत दीजिएगा। क्वेश्चन है, as per the constitutional provisions who has the absolute and ultimate power regarding the passing of money bill. देखिए, संवैधानिक प्रावधानों के अनुसार धन विधेयक पारित करने के लिए किसे पूर्णतः अंतिम अधिकार मिला हुआ है?
तो आपका धन विधेयक कौन पारित कर सकता है? आपका धन विधेयक केवल और केवल जो है लोकसभा में पेश हो सकता है। क्या होता है? देखिए, लोकसभा पहले धन विधेयक को अपने इंड से पारित करती है, फिर उसको राज्यसभा के पास भेजती है। लेकिन राज्यसभा के पास कोई पावर नहीं होती है। राज्यसभा चौदह दिनों के अंदर वो विधेयक लोकसभा में वापस भेजना होता है। अगर कोई संशोधन करना होता है उसको तो वो सिफारिश करती है, उसको संशोधन कर नहीं सकती, केवल सिफारिश कर दे, कर सकती है। और अगर चौदह दिन तक वो अपने पास रखी रहती है तो धन विधेयक जो है क्या हो जाता है, अपने आप पास हो जाता है। तो इसका आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए, कि धन विधेयक को लोकसभा पारित कर सकती है। As per the Constitution of India, the report of the Comptroller and Auditor General of India relating to the account of state shall be submitted. Question क्या है? भारतीय संविधान के अनुसार राज्यों के खाते से संबंधित भारत के नियंत्रण एवं महालेखक परीक्षक का प्रतिवेदन किसे सौंपा गया है? तो देखिए, भारतीय संविधान की धारा आर्टिकल एक सौ इक्यावन के अनुसार क्या बोलता है एक सौ इक्यावन? भारत के नियंत्रक एवं महालेखक परीक्षक को राज्य की लेखा जोखा संबंधी रिपोर्ट राज्यपाल को देनी है। तो किसे देनी है? भारत के रा-, राज्य के राज्यपाल को, the governor of the state. ये किसमें लिखा है? आर्टिकल एक सौ इक्यावन में लिखा है कि भारत के नियंत्रक एवं महालेखक परीक्षक को राज्य के लेखा जोखा संबंधी रिपोर्ट किसे देनी है? राज्यपाल को देनी है। और राज्यपाल इस रिपोर्ट को जो है विधानसभा में प्रस्तुत करता है। राज्यपाल इस रिपोर्ट को कहाँ पे प्रस्तुत करता है? विधानसभा में। तो हमारा आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर टू। अगले क्वेश्चन में चलें। देखिए, मैं आपको अगर कंफ्यूजन हो तो नियंत्रक एवं महालेखक परीक्षक का इंग्लिश क्या है? Comptroller and auditor general of India. आगे चलते हैं। राज्य का राज्यपाल किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? राज्य का राज्यपाल किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? तो ये क्वेश्चन बहुत बार पूछता है। तो राज्य का जो राज्यपाल होता है वो राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर थ्री होगा भारत के राष्ट्रपति द्वारा। और इसको, इसका जो कार्यकाल होता है वो पांच वर्ष का होता है, लेकिन कार्यकाल के पहले भी इसको हटाया जा सकता है। किस तरह? अगर प्रधानमंत्री की सलाह पर राष्ट्रपति राज्यपाल को निलंबित कर सकता है तो हम ये कह सकते हैं कि राज्यपाल जो है राष्ट्रपति की क्रिया पर, कृपा पर, सॉरी, राज्यपाल जो है राष्ट्रपति की कृपा पर कार्यकाल में बना रहता है। और सेकंड थिंग, राज्यपाल खुद त्याग पत्र दे दे। तो क्या दो चीज कैसे हटाया जा सकता है? इसका कार्यकाल पांच वर्ष का होता है और भारत के राष्ट्रपति जो है इसे चुनते हैं प्रधानमंत्री की सलाह पर। आगे देखते हैं, मुख्य चुनाव आयुक्त को उसके कार्यकाल से हटाया जा सकता है। देखिए, मुख्य चुनाव आयुक्त की बात किसमें की गई है? भारतीय संविधान की धारा 324, आर्टिकल 324 के अंदर मुख्य चुनाव आयुक्त चीफ इलेक्शन कमीशन की बात की गई है। और मुख्य चुनाव आयुक्त को कैसे हटाया जा सकता है? केवल और केवल महाभियोग, महाभियोग हटाया। देखिए, महाभियोग का क्वेश्चन कई बार पूछता है कि राष्ट्रपति के लिए महाभियोग के बारे में किस आर्टिकल में लिखा है। तो एक चीज ध्यान दीजिए, आज के बाद आप कभी नहीं भूलेंगे महाभियोग किस आर्टिकल में लिखा है। ये देखिए लास्ट में देखिए क्या है, महाभियोग। ये क्या है, ये देखिए, अगर इसको सीधा करेंगे कुछ ऐसा होगा, ध्यान से देखिए तो ये इसका उल्टा है, मतलब महाभियोग के बारे में 61 आर्टिकल नंबर में बात किया गया है राष्ट्रपति के महाभियोग के बारे में। तो अब आते हैं क्वेश्चन पे, मुख्य चुनाव आयुक्त चीफ इलेक्शन कमिश्नर को जो है महाभियोग लगाकर उसको पद से हटाया जा सकता है। तो हमारा आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर फोर, संसद में महाभियोग के द्वारा। और मुख्य चुनाव अधिकार के अधिकारी के बारे में कुछ क्वेश्चन है, जैसे इसका कार्यकाल कितना होता है, छह वर्ष तक का इसका कार्यकाल होता है या पैंसठ वर्ष की आयु तक, दोनों में से जो पहले आ जाए उसमें इसका कार्यकाल समाप्त हो जाता है। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में नए राज्यों के गठन, वर्तमान राज्यों का क्षेत्रफल, सीमाओं अथवा नाम में परिवर्तन का प्रावधान किया गया है? देखिए क्वेश्चन क्या है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राज्यों के गठन, वर्तमान राज्यों के क्षेत्रफल, सीमाओं अथवा नाम में परिवर्तन का प्रावधान किया गया है? तो एक बार देख लेते हैं। देखिए आर्टिकल एक में क्या बोला गया, संघ, नाम और राज्य क्षेत्र के बारे में बात किया गया है। दो में नए राज्यों का प्रवेश या स्थापना में, ठीक है, तो आर्टिकल दो में किस चीज का बात किया गया, नए राज्यों के प्रवेश और स्थापना में। आर्टिकल तीन में नए राज्यों का निर्माण और वर्तमान राज्यों के क्षेत्रों की सीमाओं के नामों में परिवर्तन। आर्टिकल दो क्या है, नए राज्यों का प्रवेश या स्थापना के बारे में बात किया गया आर्टिकल दो में। आर्टिकल तीन में नए राज्यों के निर्माण और वर्तमान राज्यों के क्षेत्र के सीमा या नाम में परिवर्तन के बारे में बात किया गया है। आर्टिकल पांच में जो है संविधान के प्रारंभ पर नागरिकता की बात की गई आर्टिकल पांच में। और आर्टिकल छह में पाकिस्तान से भारत के प्रव्रजन करने वाले कुछ व्यक्तियों के नागरिकता के अधिकार के बारे में बात की गई है। तो हमारा क्वेश्चन क्या है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में नए राज्यों के गठन, वर्तमान राज्यों के क्षेत्रफल, सीमाओं अथवा नाम में परिवर्तन का प्रावधान किया गया है? तो ये भाग एक में वर्णित अनुच्छेद तीन में ये बात किया गया है आर्टिकल थ्री में। तो हमारा आंसर क्या होगा, आर्टिकल थ्री। दो, पांच और छह ये तीनों भी आर्टिकल मैंने बता दिया है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, भारतीय संविधान द्वारा किसी सांसद को जो सदन में हिंदी अथवा अंग्रेजी में अपने आप को पर्याप्त अभिव्यक्त नहीं कर सकता है, उसे सदन में अपनी मातृभाषा में बोलने का आदेश प्रदान करने का अधिकार किसके पास प्राप्त पास है? तो इसका जिक्र जो है आर्टिकल 120 में किया गया है, आर्टिकल 120, अनुच्छेद 120। और इसके अनुसार संसद के सदनों का सर्वोच्च अधिकार, मतलब संसद के जो भी सदन है उनका सर्वोच्च अधिकार या तो लोकसभा की बात करते हैं तो लोकसभा के अध्यक्ष के पास होता है, और अगर हम राज्यसभा की बात करते हैं तो राज्यसभा के सभापति के पास होता है। तो इसका ऑप्शन क्या होगा, तो ये क्या लिखा है, राज्यसभा का अध्यक्ष या था उनकी जगह पूरे सदन में कार्यरत उदासीन व्यक्ति, हाँ ये हो सकता है। लोकसभा का सभापति अथवा उनकी जगह पर सदन में कार्यरत पदासीन व्यक्ति, ये भी हो सकता है। तो हमारा आंसर क्या होगा, option number four, both one and two दोनों। देखिए क्या होता है, आर्टिकल 120 ने बोला है कि संसद के स-, जो भी सदनों हैं उनका सर्वोच्च अधिकार लोकसभा के अध्यक्ष या राज्यसभा के अध्यक्ष के पास होगा। अंग्रेजी या हिंदी में संबोधित करने में असमर्थ संसद सदस्य को अपनी मातृभाषा में सदन को संप-, संबोधित करने की अनुमति प्रदान कर सकता है। ये आर्टिकल 120 करता है। तुम्हारा ऑप्शन नंबर चार जो है सही होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत के उपराष्ट्रपति के चुनाव हेतु उम्र का अर्हता मानदंड क्या है? ओके, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया ऑफ उपराष्ट्रपति पूछ रहा है, तो उपराष्ट्रपति के बारे में आर्टिकल 66 में बात किया गया है और इसके अनुसार क्या है, वो पहले तो भारत का नागरिक होना चाहिए, दूसरी बात उसकी आयु जो है 35 वर्ष से कम ना हो, एज लिमिट कितनी है, 35 वर्ष से कम ना हो, और उसने राज्य परिषद के सदस्य के रूप में जो है चुनाव लड़ने की अर्हता प्राप्त की हो। तो ये तीन चीज मेन है, अगर ये तीन चीज उसके पास है तो वो जो है उपराष्ट्रपति का चुनाव लड़ सकता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उस राज्य को पहचाने जिसमें द्विसदनी विधानसभा है। तो देखिए द्विसदनी विधानसभा कुछ ही राज्य में, उन राज्यों की याद कर लीजिए, उनके अलावा किसी में नहीं है। वो कौन-कौन से राज्य हैं आपके? पहला आंध्र प्रदेश है, दूसरा तेलंगाना है, तीसरा आपका बिहार है। तो देखिए कौन-कौन से राज्य हैं, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, बिहार, जम्मू कश्मीर, कर्नाटक, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश। ये, अ, सात राज्य हैं जिनमें जो द्विसदन विधानसभा है और इन्हें ही हम क्या कहते हैं, विधान परिषद कहते हैं। और प्रत्येक छह वर्ष के बाद इसके एक बटा तीन सदस्यों का चुनाव किया जाता है। तो हमारा आंसर क्या होगा, हमारा आंसर जो होगा महाराष्ट्र। अगला क्वेश्चन देखिए, उस देश का नाम बताएँ जिससे संशोधन के लिए प्रक्रियाओं को संवैधानिक सुविधाओं के द्वारा को भारत में उधार लिया गया है। देखिए अगर आपको जैसे संशोधन याद करना है, संशोधन कहाँ से लिया गया है, तो इसका एक ट्रिक है, ये देखिए कौन सी ऐसी टीम है जो आज तक एक भी वर्ल्ड कप नहीं जीती है? साउथ अफ्रीका है, और वो बहुत अच्छी टीम है लेकिन कोई मैच नहीं जीती है। तो साउथ अफ्रीका के क्रिकेट टीम को क्रिकेट टीम में संशोधन करने की जरूरत है। किसको? साउथ अफ्रीका को क्रिक-, अपनी क्रिकेट टीम में संशोधन करने की जरूरत है। तो संशोधन अमेंडमेंट आपका कहाँ से लिया गया है? दक्षिण अफ्रीका, साउथ अफ्रीका से लिया गया है। और दक्षिण अफ्रीका से एक और चीज लिया गया है, राज्यसभा के सदस्यों का अप्रत्यक्ष चुनाव भी दक्षिण अफ्रीका से लिया गया है। तो इसका आंसर क्या होगा? South Africa.
भारत में सबसे पहले आम चुनाव और संविधान में पहला संशोधन कब हुआ था? देखिए, अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत स्वतंत्र हो गया था, ये सबको पता है। उसके बाद लोकसभा का गठन करने के लिए पहली बार उन्नीस सौ इक्यावन बावन में आम चुनाव हुआ था और भारतीय संविधान में पहला संशोधन भी उन्नीस सौ इक्यावन में किया गया था। इस संशोधन के द्वारा संविधान द्वारा प्रदत्त मौलिक अधिकार के उपबंध में कई परिवर्तन किए गए थे। तो हमारा आंसर क्या होगा? उन्नीस सौ इक्यावन। किस अवधि के अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत भारत में आंतरिक आपातकाल को दर्शाया गया है? देखिए, भारत में इमरजेंसी से तात्पर्य है 21 महीनों की आपातकाल अवधि से है। जब प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने 1975 से कब 77 के बीच में एक तरफा निर्णय लेते हुए पूरे देश में आपातकाल लगाने की घोषणा की थी। और किससे लगाई थी? इन्होंने भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बावन एक के तहत आंतरिक अव्यवस्था के कारण, किसके कारण? आंतरिक अव्यवस्था के कारण राष्ट्रपति उस समय थे फखरुद्दीन अली अहमद। कौन था राष्ट्रपति? फखरुद्दीन अली अहमद ने आपातकाल की आधिकारिक घोषणा की और ये आपातकाल 25 जून 1975 से लेकर 21 मार्च 1977 तक लागू था। तो हमारा ऑप्शन नंबर दो जो है सही होगा, 25 जून 1975 से लेकर 21 मार्च 1977 तक, सॉरी हाँ 21 मार्च। भारत का प्रधानमंत्री, देखिए प्रधानमंत्री के बारे में बात किया है तो भारतीय संविधान के आर्टिकल या अनुच्छेद 75 में जो है प्रधानमंत्री के बारे में जिक्र किया गया है और इसके अनुसार प्रधानमंत्री की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। प्रधानमंत्री सरकार का मुखिया, राष्ट्रपति का मुख्य सलाहकार और मंत्रिपरिषद का अध्यक्ष और लोकसभा में बहुमत वाली पार्टी का नेता होता है। देखिए प्रधानमंत्री को चार तरह से बोल सकते हैं। पहला क्या? प्रधानमंत्री सरकार का मुखिया, राष्ट्रपति का मुख्य सलाहकार, मंत्रिपरिषद का अध्यक्ष और लोकसभा में बहुमत वाली पार्टी का नेता होता है। तो इसका ऑप्शन क्या होगा? भारत का प्रधानमंत्री राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त होता है। तो ऑप्शन नंबर थ्री जो है सही है। आशा करता हूं दोस्तों कि आपको ये लेक्चर जो है पसंद आया होगा। ये POLITY का पार्ट टू था, पार्ट टू या पार्ट थ्री है। तो अगर अभी तक आपने हमारे मैथ के वीडियो नहीं देखे हैं तो उसमें बहुत अच्छे अच्छे वीडियो हैं जो आपके mts मॉक में, सॉरी SSC MTS 2017, SSC cgl 2017 हर जगह हेल्प करेगा। आप यहाँ आई बॉक्स पे क्लिक करके वो टेस्ट देख सकते हैं। तो थैंक यू फ्रेंड।